Hello दोस्तों, स्वागत है आप सभी का हमारे online channel Aaradhya RAS academy में। दोस्तों, राजस्थान में आयोजित समस्त प्रतियोगी परीक्षाओं के लिए राजस्थान भूगोल की क्विज स्टार्ट की गई थी, जिसमें अपनी 20 क्विज है वो कंप्लीट हो चुकी है। आज दोस्तों अपनी इसमें 21 नंबर की क्विज है। दोस्तों, अगर आपने अभी तक Aaradhya RAS Academy के यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो इस चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर दें, बेल आइकन को दबाएं, वीडियो को लाइक और शेयर जरूर करें। दोस्तों, रोजाना आपको 40 प्रश्न दिए जाते हैं और इसमें सिर्फ वो ही प्रश्न शामिल किए जाते हैं जो परीक्षा में बार-बार पूछे जाते हैं। दोस्तों, अगर आपने पिछली 20 क्विज अगर नहीं देखी है तो आप प्लेलिस्ट में जाइए, वहाँ पे आपको फोल्डर मिल जाएगा राजस्थान भूगोल क्विज के नाम से, तो आप वहाँ जाके 20 की 20 क्विज है वो जरूर देखें और रोजाना हमारे साथ में चलें। तो चलिए दोस्तों, शुरू करते हैं आज का अपना पहला प्रश्न। राज्य का वह अभ्यारण्य कौन सा है जिसके क्षेत्र में इंदिरा गांधी नहर बहती है, जिसको अपन शॉर्ट में IGNP बोलते हैं, यानी कि इंदिरा गांधी नहर परियोजना। ठीक है, तो कौन से अभ्यारण्य में इंदिरा गांधी नहर परियोजना बहती है? तो आप सभी को पता है ये पश्चिमी राजस्थान में बहती है। और पश्चिमी राजस्थान में कौन सा उद्यान है? तो वो है राष्ट्रीय मरु उद्यान। ठीक है, डी नंबर का जो ऑप्शन है वो इसका राइट आंसर हो जाएगा, राष्ट्रीय मरु उद्यान। इसकी स्थापना दोस्तों 1980 में हुई थी और ये जैसलमेर बाड़मेर में फैला हुआ है। ठीक है, और राजस्थान में क्षेत्रफल की दृष्टि से सबसे बड़ा अभ्यारण्य भी कौन सा है? राष्ट्रीय मरु उद्यान है। कितने वर्ग किलोमीटर पर फैला हुआ है? तो दोस्तों तीन हजार एक सौ बासठ वर्ग किलोमीटर क्षेत्र पर ये, अ, जो उद्यान है ये फैला हुआ है। ठीक है, तो इसमें D number option right answer. Next है, गोडावन के संरक्षण हेतु गोडावन हैचिंग सेंटर की स्थापना से संबंधित है। तो दोस्तों गोडावन के संरक्षण हेतु गोडावन हैचिंग सेंटर की स्थापना से संबंधित है, तो कौन सा क्षेत्र संबंधित है? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा वो है दोस्तों इसमें कौन सा, तो वो है राष्ट्रीय मरु उद्यान जैसलमेर। दोस्तों इस अभ्यारण्य में गोडावन पक्षी है वो पाए जाते हैं और गोडावन प्रजनन केंद्र स्थापित किया जा चुका है यहाँ पर, कहाँ पर? राष्ट्रीय मरु उद्यान जैसलमेर में। ठीक है, तो इसका D number option right answer हो जाएगा। नेक्स्ट है, आगे देखिए, बटरफ्लाई वैली की स्थापना कहाँ की गई है? बटरफ्लाई वैली की स्थापना कहाँ पर की गई है? तो ये स्थापना दोस्तों कहाँ पर की गई है? तो ये स्मृति वन जयपुर में इसकी स्थापना है वो की गई है बटरफ्लाई वैली की। डी नंबर का ऑप्शन राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, राजस्थान में बर्ड विलेज के नाम से मशहूर है। तो दोस्तों बर्ड विलेज के नाम से कौन सा क्षेत्र है वो मशहूर है, वो अपने को इसमें बताना है, कौन सा अभ्यारण्य है वो। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा वो है दोस्तों इसमें कौन सा, तो वो है मेनार उदयपुर। ठीक है, मेनार उदयपुर का जो क्षेत्र है वो बर्ड विलेज के नाम से मशहूर है। बी नंबर का जो ऑप्शन है वो इसका राइट आंसर हो जाएगा। ठीक है, आगे देखिए दोस्तों इसमें वन धन योजना किस वर्ष लागू की गई? वन धन योजना किस वर्ष लागू की गई? तो दोस्तों वन धन योजना है ये 12 अगस्त 2015 को लागू की गई थी, 12 अगस्त 2015। तो दोस्तों इसका कौन सा राइट आंसर हो जाएगा? तो वो है इसमें 15-16, ठीक है, 15-16। तो इसमें बी नंबर का ऑप्शन राइट आंसर हो जाएगा। दोस्तों इसमें क्या है कि वन धन योजना में वन क्षेत्र के निकट रहने वाले लोगों के विकास एवं उनकी वनों पर निर्भरता को कम करने व रोजगार उपलब्ध कराने व वन्य जीवों की सुरक्षा के लिए शुरू की गई योजना है ये वन धन योजना। और इसमें शामिल कौन-कौन से क्षेत्र किए गए हैं? तो माउंट आबू, कुंभलगढ़ वन्यजीव अभ्यारण्य, जवाई रणथंभौर टाइगर रिजर्व, राष्ट्रीय मरु उद्यान, ये दोस्तों इसमें शामिल किए गए हैं वन धन योजना में। कब प्रारंभ की गई थी? 12 अगस्त 2015 को। तो इसमें बी नंबर का ऑप्शन राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट है, आगे देखिए, बोगनवेलिया पार्क विकसित किया गया है। तो दोस्तों बोगनवेलिया पार्क है ये कहाँ पर स्थापित किया गया है? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा वो है दोस्तों जयपुर में स्थापित किया गया है। ये ए नंबर का जो ऑप्शन है वो इसका राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट है, निम्नलिखित में से जो अभ्यारण्य या राष्ट्रीय उद्यान गंभीरी एवं बाणगंगा नदियों के संगम के निकट है वह कौन सा है? तो दोस्तों वह अभ्यारण्य कौन सा है जो गंभीरी और बाणगंगा नदी के संगम के निकट स्थित है? तो वह अभ्यारण्य कौन सा है? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा वो है दोस्तों केवलादेव राष्ट्रीय घना अभ्यारण्य, ठीक है। तो इसमें बी नंबर का ऑप्शन राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट है, हरे कबूतर राजस्थान के किस अभ्यारण्य में पाए जाते हैं? हरे कबूतर राजस्थान के किस अभ्यारण्य में पाए जाते हैं? तो दोस्तों इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा? सबको पता होना चाहिए दोस्तों, वो है इसमें दोस्तों जो सरिस्का अलवर है, इस अभ्यारण्य में दोस्तों हरे कबूतर और मोरों की संख्या भी सर्वाधिक पाई जाती है सरिस्का अभ्यारण्य में, ठीक है। इसकी स्थापना 1955 में की गई थी, ये भी आपको इसमें याद रखना है, ठीक है। और जो काकनबाड़ी का किला है वो भी दोस्तों इस सरिस्का अभ्यारण्य में ही है। तो B number option right answer हो जाएगा। नेक्स्ट है, आगे देखिए, टिमरू यानी कि तेंदू के वृक्ष मुख्यतः राज्य के किस क्षेत्र में पाए जाते हैं? तो तेंदू के जो वृक्ष हैं वो कौन से क्षेत्र में पाए जाते हैं? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा वो है दक्षिणी एवं दक्षिणी पूर्वी क्षेत्र में। दक्षिणी एवं दक्षिणी पूर्वी क्षेत्र में ये तेंदू के वृक्ष हैं ये पाए जाते हैं, ठीक है। बी नंबर का ऑप्शन राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट है, राज्य में देश की प्रथम पेंथर परियोजना कहाँ लागू की गई?
राज्य में देश की प्रथम पैंथर परियोजना कहाँ लागू की गई? तो ये लागू की गई थी दोस्तों कहाँ पर? तो ये झालाना वन क्षेत्र जयपुर में, झालाना वन क्षेत्र जयपुर में प्रथम पैंथर परियोजना लागू की गई थी। नेक्स्ट क्वेश्चन है, आगे देखिए, राजस्थान में वनों के अध्ययन से संबंधित कौन प्रसिद्ध रहे हैं? राजस्थान में वनों के अध्ययन से संबंधित कौन प्रसिद्ध रहे हैं? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा वो है दोस्तों sir H C Champion. Sir H C Champion है, ये वनों के अध्ययन से संबंधित रहे हैं। सी नंबर का ऑप्शन राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट है, राजस्थान के अलावा गोडावन किस राज्य में पाया जाता है? राजस्थान के अलावा गोडावन किस राज्य में पाया जाता है? तो ये पाया जाता है दोस्तों कौन से राज्य में? तो गुजरात राज्य में पाया जाता है राजस्थान के अलावा गोडावन। ठीक है, सी नंबर का ऑप्शन राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, आगे देखिए तेरह नंबर का प्रश्न है, राज्य में वन्य जीव सुरक्षा अधिनियम उन्नीस सौ बहत्तर के तहत वन्य जीवों के शिकार पर पूर्णतया प्रतिबंध किस तिथि को लगाया गया? राज्य में वन्य जीव सुरक्षा अधिनियम उन्नीस सौ बहत्तर के तहत वन्य जीवों के शिकार पर पूर्णतया प्रतिबंध किस तिथि को लगाया गया? तो ये लगाया गया दोस्तों कब? तो ये एक सितंबर उन्नीस सौ तिहत्तर को ये पूर्णतया प्रतिबंध लगाया गया था। ए नंबर का ऑप्शन राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट है, राज्य में वन्य जीव अभ्यारण्य कितने हैं? तो राज्य में वन्य जीव अभ्यारण्य है वो कितने हैं? तो दोस्तों सबको पता होना चाहिए, छब्बीस वन्य जीव अभ्यारण्य है। कितने हैं? छब्बीस वन्य जीव अभ्यारण्य है, तीन राष्ट्रीय उद्यान है, तीन बाघ संरक्षण परियोजना है, दो रामसर साइट है, आखेट निषेध क्षेत्र है वो तैंतीस है, कंजर्वेशन रिजर्व है वो दोस्तों दस है। ये भी आपको इसमें याद रखना है। ठीक है, आगे देखिए इसमें पंद्रह नंबर का प्रश्न है, निम्न में से कौन सा युग्म असंगत है? कौन सा युग्म असंगत है, यानी कि कौन सा क्षेत्र में क्या क्या है वो अपने को बताना है। तो यहाँ पे देखिए आकलवुड फॉसिल पार्क राष्ट्रीय मरुद्यान में है, बिल्कुल सही है। जंगली मुर्गे है ये माउंट आबू अभ्यारण्य में है, ये भी बिल्कुल सही है। चौसिंगा मैंने आपको बताया था दोस्तों, उडन गिलहरी और चौसिंगा ये सर्वाधिक दोस्तों सीता माता अभ्यारण्य में पाए जाते हैं। ठीक है, तो दोस्तों यहाँ पे जमवारामगढ़ दे रखा है जो कि इसमें गलत है। जमवारामगढ़ तो जयपुर में है, तो चौसिंगा यहाँ पे सीता माता अभ्यारण्य में आता तो ये सही होता, लेकिन यहाँ पे गलत दे रखा है, तो अपना राइट आंसर भी सी नंबर का ऑप्शन हो जाएगा। रणकपुर के जैन मंदिर है वो कुंभलगढ़ अभ्यारण्य में है, ये भी इसमें सही है। सी नंबर का ऑप्शन राइट आंसर। नेक्स्ट है, आगे देखिए, निम्न में से कौन सा युग्म सही सुमेलित नहीं है? कौन सा युग्म सही सुमेलित नहीं है? तो यहाँ पे देखिए दोस्तों, राष्ट्रीय मरु उद्यान, राष्ट्रीय मरु उद्यान ये दोस्तों जैसलमेर और बाड़मेर में फैला हुआ है, बिल्कुल सही है। सीता माता अभ्यारण्य है ये दोस्तों चित्तौड़गढ़, प्रतापगढ़ और उदयपुर में फैला हुआ है, ये भी इसमें सही है। दर्रा अभ्यारण्य बूंदी अजमेर, ये गलत दे रखा है दोस्तों यहाँ पे देखिए दर्रा अभ्यारण्य है ये कोटा और चित्तौड़गढ़ में फैला हुआ है, ठीक है, ये आपको इसमें याद रखना है, ये असंगत है तो अपना राइट आंसर सी नंबर का ऑप्शन हो जाएगा। तालछापर अभ्यारण्य है ये चूरू में है, ये भी सही है, C number option right answer. Next question है, जैव विविधता का संबंध है, तो दोस्तों जैव विविधता का संबंध क्या है? तो संबंध है प्रकृति पर मिलने वाले सभी प्रकार के प्राणियों और पेड़ पौधों से, ठीक है, इनसे संबंध है दोस्तों जैव विविधता का। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा सी नंबर का ऑप्शन सही उत्तर। नेक्स्ट है, चंबल राष्ट्रीय अभ्यारण्य किस मुख्य वन्य जीव प्रजाति के संरक्षण के लिए महत्वपूर्ण है? तो दोस्तों यहाँ पे मैं आपको बता रहा हूँ चंबल, ठीक है, चंबल राष्ट्रीय उद्यान, तो ये किसके लिए प्रसिद्ध है, ये किसके संरक्षण के लिए प्रसिद्ध है? तो दोस्तों सबको पता होना चाहिए। दोस्तों देखिए चंबल जो राष्ट्रीय चंबल घड़ियाल अभ्यारण्य है, ठीक है, ये घड़ियालों के लिए प्रसिद्ध है, तो इसमें बी नंबर का जो ऑप्शन है वो इसका राइट आंसर हो जाएगा, ठीक है। दोस्तों राष्ट्रीय ये चंबल राष्ट्रीय अभ्यारण्य है ये कौन-कौन से राज्य में फैला हुआ है? तो उत्तर प्रदेश, मध्य प्रदेश और राजस्थान, इन तीन राज्यों में राष्ट्रीय चंबल घड़ियाल अभ्यारण्य है वो फैला हुआ है, ठीक है, ये भी आपको इसमें याद रखना है। और ये पांच जिलों में विस्तृत है राजस्थान में, करौली, धौलपुर, सवाई माधोपुर, बूंदी और कोटा में, ये भी आपको इसमें याद रखना है, ठीक है। आगे देखिए, देश के सर्वश्रेष्ठ लेपर्ड पार्क का संबंध किससे है? तो सर्वश्रेष्ठ लेपर्ड पार्क का जो संबंध है वो किससे है? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा वो है दोस्तों झालाना जयपुर, ए नंबर का ऑप्शन राइट आंसर। नेक्स्ट है, वन हमारे लिए क्यों आवश्यक है? वन हमारे लिए क्यों आवश्यक है? तो देखिए ये वायुमंडल की कार्बन डाइऑक्साइड गैस को अवशोषित कर ऑक्सीजन गैस विसर्जित करते हैं, बिल्कुल सही है। वायुमंडल में आर्द्रता बनाए रखकर वर्षा बढ़ाने में सहायक होते हैं, ये भी इसमें सही है। पारिस्थितिकी संतुलन बनाए रखते हैं, ये भी इसमें सही है। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा उपयुक्त सभी कारणों से दोस्तों वन है वो हमारे लिए आवश्यक है। डी नंबर का ऑप्शन राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट है, आगे देखिए, राष्ट्रीय चंबल अभ्यारण्य का विस्तार कितने जिलों में है? तो दोस्तों देखिए जिलों का तो मैंने राजस्थान में पांच जिलों का बताया था अभी, ठीक है, और राज्य का तीन राज्यों में फैला हुआ है, उत्तर प्रदेश, मध्य प्रदेश और राजस्थान में। और पांच जिले कौन-कौन से हैं जिनमें ये फैला हुआ है राजस्थान में? तो धौलपुर, करौली, सवाई माधोपुर, बूंदी और कोटा, ठीक है। तो ये पांच जिलों में फैला हुआ है। ए नंबर का ऑप्शन राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट है, राज्य के रेगिस्तानी क्षेत्र का पौधा मोपेन मूलतः किस देश का है? तो दोस्तों यहाँ पे एक पौधे का नाम है मोपेन, ये कौन से देश का है? जो रेगिस्तानी क्षेत्र का ये पौधा है, ठीक है। तो ये है दोस्तों कहाँ का? तो जिम्बाब्वे का पौधा है ये मोपेन। बी नंबर का ऑप्शन राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट है, निम्नलिखित में से कौन सा अभ्यारण्य उदयपुर में नहीं है? तो उदयपुर में कौन सा अभ्यारण्य नहीं है? तो यहाँ पे देखिए दोस्तों आपको दे रखा है बंद बारेठा। बंद बारेठा अभ्यारण्य कहाँ पर है? तो ये भरतपुर में है। कहाँ पर है? भरतपुर में है बंद बारेठा अभ्यारण्य। तो यहाँ पे गलत दे रखा है, ठीक है, ये उदयपुर में नहीं है। कुंभलगढ़ अभ्यारण्य, जयसमंद अभ्यारण्य और फुलवारी के नार, नाल अभ्यारण्य, ये तीनों अभ्यारण्य है वो दोस्तों उदयपुर में है। इस प्रश्न का राइट आंसर हो जाएगा डी नंबर का ऑप्शन सही उत्तर, ठीक है। आगे देखिए, विलुप्त होने की कगार पर पहुंचा अजमेर जिले का शुभंकर प्रवासी पक्षी है। विलुप्त होने की कगार पर पहुंचा अजमेर जिले का शुभंकर प्रवासी पक्षी है, तो वो कौन सा है? तो वो है दोस्तों खमनोर राजसमंद, ठीक है। तो इसमें बी नंबर का जो ऑप्शन है वो इसका राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, देखिए ब्यूटिया मोनोस्पर्मा वन किसे कहते हैं? ब्यूटिया मोनोस्पर्मा वन किसे कहते हैं? तो ये कहते हैं दोस्तों किसे? तो ये ढाक वन को बोलते हैं, ढाक वन को। ए नंबर का ऑप्शन राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट है, नीमड़ी माता पार्क कहाँ स्थित है? नीमड़ी माता पार्क है ये दोस्तों बाड़मेर में स्थित है। कहाँ पर? बाड़मेर में। ए नंबर का ऑप्शन राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट है, शुष्क वन संस्थान यानी कि आफरी कहाँ स्थित है? शुष्क वन संस्थान यानी कि आफरी है वो कहाँ पर स्थित है? ये स्थित है दोस्तों जोधपुर में। कहाँ पर? जोधपुर में। डी नंबर का ऑप्शन राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट है, आगे देखिए, देश की सबसे कम क्षेत्रफल की बाघ परियोजना जिसमें बाघ, बघेरे, नीलगाय, चीतल, रीछ, जरख व चिंकारा आदि पाए जाते हैं, तो वो कौन सा अभ्यारण्य है? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा दोस्तों वो है इसमें रणथंभौर अभ्यारण्य। सी नंबर का जो ऑप्शन है वो इसका बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा। नेक्स्ट आगे देखिए, आमजन में वन्य जीवों के संरक्षण के प्रति जागरूकता बढ़ाने की दृष्टि से प्रत्येक जिले के लिए उस जिले में पाए जाने वाले महत्वपूर्ण वन्य जीव को शुभंकर बनाने का आदेश किस वर्ष जारी किया गया? जैसे बीकानेर का कौन सा शुभंकर है, माउंट आबू का कौन सा शुभंकर है, वो ये जो शुभंकर बनाने का जो आदेश है वो कब दिया गया था? तो ये आदेश दिया गया था दोस्तों, बहुत ही अच्छा प्रश्न है, 17 फरवरी 2016 को। 17 फरवरी 2016 को ये आदेश दिया गया था। सी नंबर का ऑप्शन राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट है, देखिए, चिंकारा पशु सामान्यतः किस क्षेत्र में पाया जाता है? चिंकारा पशु सामान्यतः किस क्षेत्र में पाया जाता है? ये पाया जाता है दोस्तों जोधपुर क्षेत्र में ये पाया जाता है। डी नंबर का जो ऑप्शन है वो इसका राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट है, मरुधरा बायोलॉजिकल पार्क का संबंध किससे है? मरुधरा बायोलॉजिकल पार्क का संबंध है वो किससे है? ये संबंध है दोस्तों बीछवाल बीकानेर से, ठीक है। ए नंबर का ऑप्शन राइट आंसर हो जाएगा। कहां पर है ये मरुधरा बायोलॉजिकल पार्क? तो ये बीछवाल बीकानेर में है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, आगे देखिए, राजस्थान की थार मरुभूमि में स्थित पारिस्थितिकी तंत्र का बेहतरीन उदाहरण है। राजस्थान की थार मरुभूमि में स्थित पारिस्थितिकी तंत्र का बेहतरीन उदाहरण है तो वो कौन सा है? वो है दोस्तों इसमें कौन सा? तो जैसलमेर में स्थित मरुभूमि राष्ट्रीय उद्यान, ठीक है। तो इसमें सी नंबर का ऑप्शन राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट है, हरित राजस्थान कार्यक्रम किससे संबंधित है? हरित राजस्थान कार्यक्रम किससे संबंधित है? तो ये संबंधित है दोस्तों वन विकास से। ए नंबर का जो ऑप्शन है वो इसका राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, आगे देखिए, देश की प्रथम खजूर पौध प्रयोगशाला का निर्माण किया गया है। देश की प्रथम खजूर पौध प्रयोगशाला का निर्माण किया गया है, तो ये निर्माण किया गया है दोस्तों कहाँ पर? तो ये खजूर पौध प्रयोगशाला का निर्माण है ये चौपासनी जोधपुर में किया गया है, ठीक है, चौपासनी जोधपुर में। सी नंबर का ऑप्शन राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट, प्रथम व्यक्ति जिसे वन्यजीव संरक्षण एवं सुरक्षा हेतु अमृता देवी विश्नोई स्मृति पुरस्कार उन्नीस सौ सत्तानवे से सम्मानित किया गया। तो दोस्तों वह प्रथम व्यक्ति कौन है जिसे वन्यजीव संरक्षण एवं सुरक्षा हेतु अमृता देवी विश्नोई पुरस्कार उन्नीस सौ सत्तानवे में मिला था? तो दोस्तों वो कौन थे, वो व्यक्ति कौन थे? तो वो थे दोस्तों कौन? तो श्री निहाल चंद। सी नंबर का ऑप्शन राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, आगे देखिए, निम्नलिखित में से कौन सा युग्म सुमेलित नहीं है? देखिए बस्सी अभ्यारण्य है वो चित्तौड़गढ़ में है, बिल्कुल सही है। शेरगढ़ अभ्यारण्य है ये दोस्तों बारां में है, ये भी सही है। नाहरगढ़ अभ्यारण्य है ये दोस्तों जयपुर में है, ये भी सही है। ये भैंसरोडगढ़ है, ठीक है, भैंसरोडगढ़ अभ्यारण्य है ये दोस्तों यहाँ पे कोटा दे रखा है जो कि इसमें गलत हो जाएगा, ठीक है। भैंसरोडगढ़ अभ्यारण्य है ये दोस्तों चित्तौड़गढ़ में स्थित है, तो ये अपना डी नंबर का ऑप्शन राइट आंसर हो जाएगा क्योंकि ये असंगत है। आगे देखिए दोस्तों, राज्य में राजस्थान वन्य पशु एवं पक्षी संरक्षण अधिनियम उन्नीस सौ इक्यावन कब लागू किया गया? राजस्थान वन्य पशु एवं पक्षी संरक्षण अधिनियम उन्नीस सौ इक्यावन कब लागू किया गया? ये लागू किया गया दोस्तों तेईस अप्रैल उन्नीस सौ इक्यावन को। बी नंबर का जो ऑप्शन है वो इसका राइट आंसर हो जाएगा। आगे देखिए, राजस्थान के पश्चिम भाग में वन किस रूप में है? राजस्थान के पश्चिमी भाग में वन किस रूप में है? तो दोस्तों कौन से रूप में है? तो ये कांटेदार पेड़ व झाड़ियों यानी कि मरुद्बुद्ध के रूप में है, ठीक है। तो इसका A number option right answer हो जाएगा। नेक्स्ट है, राजस्थान के प्रथम भालू अभ्यारण्य का संबंध किससे है? तो प्रथम भालू अभ्यारण्य का संबंध है वो दोस्तों सुंडा माता ठीक है, जालोर सिरोही में, ठीक है, ये अभ्यारण्य है, ये फैला हुआ है जालोर और सिरोही में। सुंडा सुंदा माता का नाम आपने सुना होगा, ठीक है, जालोर में है, जहां पर प्रथम रोपवे लगाया गया था, ठीक है। तो बी नंबर का ऑप्शन राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट है, आगे देखिए, श्री जी के भनोत समिति का संबंध किससे है? श्री जी के भनोत समिति का संबंध है वो किससे है? तो ये संबंध है दोस्तों वन नीति से संबंध है इनका, ठीक है। तो डी नंबर का जो ऑप्शन है वो इसका राइट आंसर हो जाएगा, ठीक है। तो दोस्तों ये मैंने आज आपको टॉप जो 40 प्रश्न हैं वो मैंने आज आपको यहाँ पे करवा दिए हैं, जो आपकी परीक्षा की दृष्टि से बहुत ही ज़्यादा महत्वपूर्ण है। दोस्तों ऐसे बहुत ही अच्छे अच्छे लेवल के प्रश्न और भी हैं जो अगर आप देखना चाहते हैं तो दोस्तों आप प्लेलिस्ट में जाइए, वहाँ पे आपको फोल्डर मिल जाएगा राजस्थान जीके सॉरी राजस्थान भूगोल क्विज के नाम से। तो आप वहाँ जाकर दोस्तों सारी की सारी क्विज है वो ज़रूर देखें। प्रत्येक क्विज के अंदर आपको 40 प्रश्न दिए जाते हैं, तो अभी तक अपने दोस्तों 1440 प्रश्न है वो राजस्थान भूगोल के कंप्लीट हो चुके हैं, ठीक है। मैं आपको करीबन 5000 राजस्थान भूगोल के प्रश्न करवाऊंगा, ठीक है। तो रोजाना मेरे साथ में चलते रहिए और Aaradhya RAS Academy के यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें, बेल आइकन को दबाएं, वीडियो को लाइक और अपने दोस्तों के पास में शेयर जरूर करें फेसबुक व्हाट्सएप ग्रुप पे। मिलते हैं दोस्तों नेक्स्ट वीडियो में। जय हिंद, जय भारत।